हेलो एवरीवन, मैं हूं आपकी दीपशिखा और आप देख रहे हैं Deepshikha's lifestyle decoration की Navratri सीरीज़। आज की चौकी बहुत ही कम जगह में आपकी बनके तैयार हो जाएगी सुंदर बैकग्राउंड के साथ। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, छोटी सी वीडियो है, स्टेप बाय स्टेप आपको आसानी से समझ आ जाएगा। अब मैंने सबसे पहले लिया हुआ है एक कार्डबोर्ड जिसके ऊपर एक थाली रखी हुई थी जिसका निशान बनाया हुआ है। पूरा सर्कल नहीं बनाना है, कटिंग करने के बाद वो इस तरह से आपको दिखेगा। अब क्या है कि इसके ऊपर मैंने एक डार्क ब्राउन कलर का कपड़ा चिपकाना है। आप अगर कपड़ा नहीं लगाना चाहते हैं, कलर करना चाहते हैं तो आप इसको कलर भी कर सकते हैं। मैंने कपड़े को जो है ऊपर करके चिपकाया हुआ है, नीचे की ये किनारी छोड़ी हुई है, जिससे कि जब हम आसन पे चिपकाएंगे तो आसानी से कार्डबोर्ड चिपक जाएगा। अब उसी की शेप में टर्न कर लिया है। अब ये बोर्ड शेप का जो है ग्लास मिरर लिए हुए हैं मैंने, जो कि आपको क्राफ्ट की शॉप पे मिल जाएंगे Decoration के लिए। अब इसको हम पहले सेंटर से चिपका रहे हैं, जिससे कि एक पीछे मिरर का जो है डिज़ाइन भी बनके तैयार हो जाएगा। और कोई भी क्राफ्ट का सामान होता है या कोई भी Decoration हम करते हैं, अगर हम मिरर यूज़ करते हैं तो उसमें शाइनिंग लुक भी आता है और देखने में अच्छा भी लगता है। तो इस तरह से पहले मैंने पांच जो है बोट मिरर चिपका दिए हैं। उसके बाद ये कपड़े के छोटे-छोटे से गुलाब के फूल हैं, जिसमें मैंने मल्टी कलर थे पर मैंने सिर्फ लाइट कलर को यूज़ किया है क्योंकि बैकग्राउंड हमारा डार्क कलर का है, तो इसलिए जो है लाइट पिंक और लाइट कलर के ही जो क्रीम कलर के हैं वही मैंने फ्लावर्स को चिपकाया हुआ है। तो ग्लास के बीच-बीच में जितनी भी जगह है वहाँ पे मैंने सभी जगह ये छोटे-छोटे गुलाब के जो फूल हैं वो चिपका दिए हैं। आप कागज़ के भी बना सकते हैं। अब ये जो किनारी है इसको पूरा कवर अप करने के लिए इस तरह से जो फूल हैं मल्टी कलर के मैं इसको पूरा कवर कर रही हूँ। आसानी से आपका बनके तैयार हो जाएगा, बस आपको चिपकाना होगा। ये देखिए पूरा बैकग्राउंड जो है कंप्लीट हो गया है। अब स्टडी टेबल को मैंने रखा हुआ है और रेड कलर से उसको पूरा कवर करेंगे। बड़ा सा कपड़ा लेना है रेड कलर का, क्योंकि जो चौकी है उसके ऊपर माता जी को आसन देंगे। एक नीचे भी हम छोटी सी जो है चौकी रखेंगे जिसके ऊपर उनका पूजा का सामान रख सकें। तो बड़ा सा कपड़ा आपको लेना है जिससे कि एक ही कपड़े में दोनों जो चौकी हैं वो कवर हो जाएंगी। तो स्टडी टेबल को देखिए इस तरह से मैंने कवर कर दिया है और उसको सेट कर दिया है। अब इस ठीक इसके नीचे ही हम एक दूसरा जो है बॉक्स रख रहे हैं और इस रेड कलर के ही कपड़े से इसको भी कवर कर देना है। तो ये देखिए जो चौकी है वो बनके तैयार हो गई है। अब माता जी को बिठाने के लिए, आसन देने के लिए मैंने एक गोल्डन कलर का जो बॉक्स पहले भी तैयार करके रखा हुआ है उसी को मैं यूज़ कर रही हूँ। मैंने वीडियो में आपको पहले भी बताया हुआ है। ये कंप्लीट हो गया है। अब जो बैकग्राउंड अभी हमने बनाया हुआ है उसको हम पीछे इस तरह से रख देंगे। आप दीवार से सटा के रखेंगे तो आपको चिपकाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर कोई बैकअप सपोर्ट नहीं होता है तो इसी कार्डबोर्ड के बॉक्स में आपको इसको चिपका देना होगा। अब ये देखिए पूरी जो माता की चौकी है हमारी बनके तैयार हो गई है। Navratri स्पेशल जो सीरीज़ चल रही है, वीडियो अच्छी लगी है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, साथ ही में चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन प्रेस करने के बाद नोटिफिकेशन जो है ऑन करने के बाद ऑल पे क्लिक करना है, जिससे कि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। आपको वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर लिखिएगा, जिससे कि मेरा भी एक मोटिवेशन बढ़ता है और मुझे भी अच्छा लगता है कि मैं अपने व्यूअर्स के लिए जो बना रही हूँ वो उनको पसंद आ रहा है। आगे आने वाली वीडियोस में भी आपको दिखाया जाएगा कि मंडप Decoration आप कैसे कर सकते हैं बहुत ही आसानी से और कम जगह में अपनी सोसाइटी के लिए या अपने घर के लिए माता की चौकी को आप किस तरह से सजा सकते हैं, वो भी बेसिक चीज़ों से, जिससे कि बहुत ही कम समय में कम जगह में आपकी जो माता रानी की Decoration है Navratri के लिए वो आप कंप्लीट कर सकें। तो जल्दी मिलते हैं नई वीडियो में नए आइडियाज़ के साथ। तब तक जुड़े रहिए Deepshikha's lifestyle decoration के साथ और हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, जिससे कि त्यौहार की जो तैयारियां करनी है उसकी थकावट भी आपको महसूस नहीं होगी। Thanks for watching this video. Please like, share and subscribe my channel. Thank you.